हेलो गाइस, तो गाइस कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है मेरे इस YouTube channel pharmacist health care में। तो गाइस आप लोगों को पता है यह वीडियो केवल जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आप कोई मेडिसिन या दवा यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें। तो चलिए लेट्स स्टार्ट द वीडियो. तो दोस्तों आज हम जानेंगे treatment of acute watery diarrhoea के बारे में। डायरिया आपको कैसे होती है, क्या कारण होता है, आपको क्या खाना चाहिए, इसमें क्या नहीं खाना चाहिए। अगर आपको डायरिया हो गई है तो उसमें कुछ डॉक्टर कुछ दवाओं को प्रेस्क्राइब करते हैं। आज हम सब उन्हीं दवाओं के बारे में जानेंगे। आपको इसमें संपूर्ण जानकारी मिलेगी दोस्तों, आप डायरिया को कैसे ठीक कर सकते हैं, उसके कारण, उसके सिम्टम्स और उसके क्या-क्या इलाज हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे उसके कारण के बारे में कि किस कारण से आपको वाटरी डायरिया हो सकती है। तो कारण कई प्रकार के हुए हैं दोस्तों, जैसे उसमें है दूषित खाना खाने से, या तो दूषित पानी पीने से, कई दिनों का पानी रखा हुआ है घर में बॉटल में 2-3 दिनों का, आप उसको पी लेते हैं, या तो ज़्यादा खाने की वजह से, या तो बाहर का सामान ज़्यादा फास्ट फूड खाने की वजह से, या तो आपको कोई पहले से ही हेल्थ इशू रही हो उसकी वजह से भी आपको हो सकता है। तो दोस्तों उसके कुछ सिम्टम हैं, एब्डोमिनल क्रैम्प्स, आपके पेट में तीव्र गति से दर्द भी हो सकता है, बार-बार शौचालय जाना पड़ता है। जाहिर सी बात है दोस्तों, जब आपको लैट्रिन आ रही तो आप बार-बार शौचालय ही जाएंगे। नोज़िया के साथ वॉमिटिंग भी आ सकती है, मतली के साथ आपको उल्टी भी आ सकती है, आपको गैस बहुत ज़्यादा बन सकती है, वाटरी स्टूल्स मतलब कि आपको पानी की तरह लैट्रिन हो सकती है, फीवर लैट्रिन होगी, फीवर भी बहुत नॉर्मल सा रह सकता है दोस्तों। इस केस में आपको दोस्तों बॉडी का डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा, पानी का बहुत ज़्यादा ही डिहाइड्रेशन होता है, बहुत कमी हो जाती है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं उसके ट्रीटमेंट। पहले हम जानेंगे उसके आहार के बारे में, आप क्या ले सकते हैं, क्या नहीं खा सकते इस केस में, डाइटरी एडवाइस। तो सबसे पहले आपको भरपूर मात्रा में पानी पीना चाहिए, वो भी उबला हुआ, और पूरी तरह से आपको रेस्ट करना चाहिए, आराम करना चाहिए। और साथ में आप फ्रूट खाएं, जूस, उसका जूस पिएं, कोई फालतू का सामान ना खाएं इधर उधर का, और सॉफ्ट डाइट लें, जैसे कि आप खिचड़ी ले सकते हैं, दाल चावल आराम से आप खा सकते हैं। उसमें सबसे पहले प्रिस्क्रिप्शन में दोस्तों जो दवाई देती हैं देते हैं डॉक्टर, तो लोपामाइड 2 mg और लोमोटिल। दोस्तों यह बहुत ही अच्छा, अच्छी दवा होती है जो कि आपको हर मेडिकल पे मिल जाएगी। इसका यूज़ बहुत ज़्यादा होता है इस केस में। Capsule Redotil 100 mg, तो दोस्तों यह भी बहुत ही अच्छी, आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं, यह बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। अगर आपको इंटेस्टाइनल में इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन की वजह से ऐसा हो रहा है, तो आप इंटेस्टाइनल एंटीबायोटिक दे सकते हैं, जिसमें नॉरफ्लॉक्सासिन चार सौ एम जी या तो नियोमाइसिन, सल्फाग्वानिडीन। तो दोस्तों ये यल है वो गलती से आई हो गया दोस्तों, सॉरी उसके लिए। आप ये सब दवाएँ चला सकते हैं साथ में, उस दवा के साथ में। आप अगर आपको ज़्यादा हो रहा है वाटरी diarrhea, ज़्यादा आप को लैट्रिन हो रही है, तो आप इंजेक्शन जेंटामाइसिन और सेटिल का इंजेक्शन भी दे सकते हैं साथ में। टिनीबा दोस्तों बहुत ही अच्छा कैप्सूल दवा आती है दोस्तों, ये इसका यूज बहुत ज़्यादा होता है। अब आप उसके साथ साथ सिम सिम्पटोमेटिक दवा दे सकते हैं, जैसे पेट दर्द के लिए आनाफोर्टान का इंजेक्शन भी आता है, कैप्सूल भी आता है, और वोमिटिंग उल्टी के लिए आप टैबलेट पेरिनॉर्म या तो इंजेक्शन पेरिनॉर्म का भी आता है, उसको भी दे सकते हैं। अगर आपका बीपी बहुत ज़्यादा कम होता चला जा रहा है, आपका डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, पानी बहुत ज़्यादा बाहर निकल रहा है, लैट्रिन बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप दोस्तों ड्रिप पहले लगाएं, उसके बाद डीएनएस का एक ग्लूकोज़ आता है उसका यूज़ कर सकते हैं। वो तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना डिहाइड्रेशन हुआ है बॉडी में। आप दो से पंद्रह बॉटल आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादातर रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही लगाना पड़ेगा। प्लीज़ इसमें फाइव परसेंट डेक्सट्रोज कभी मत दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यह बहुत ही हार्मफुल होता है। आप इसमें दे सकते हैं Electrolyte का सॉल्यूशन या ओ आर एस का घोल। दोस्तों यह बहुत अच्छा होता है। अगर आपका बीपी बहुत ज़्यादा गिर रहा है तो दोस्तों आप इंजेक्शन मेफ मेफेंटिन दो एम एल आई वी और इंजेक्शन डेकाडॉन भी दे सकते हैं। ले अगर आपका बीपी बहुत ही ज़्यादा दोस्तों गिर रहा है और आपके बस में नहीं है कि आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, तो उसको इमीडिएटली दूसरे बड़े हॉस्पिटल में उसको शिफ्ट करिए और साथ में आपका वो लगा रहना चाहिए डीएनएस का बॉटल, उसको निकालें नहीं, उसी के साथ आप पेशेंट को दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यही थी आज की जानकारी। तो please like and subscribe my video. Thank you, thank you for watching my video. Thank you so much दोस्तों। Please like and subscribe, please दोस्तों लाइक ज़रूर करिएगा।